Hello students, welcome back again to the channel Dinesh sir. जैसे कि आप जानते हो, महाराष्ट्र के अंदर बहुत ही घमासान चल रहा है फाइनल ईयर की एग्जाम्स को लेके। राज्य सरकार ने तो अनाउंस कर दिया है कि फाइनल ईयर की जो एग्जाम्स है वो नहीं ली जाएगी, पिछले सेमेस्टर के बेसिस पर एवरेज मार्क्स दे दिया जाएगा। इतना ही नहीं, एटीकेटी वाले स्टूडेंट्स को भी महाराष्ट्र सरकार ने राहत दे दी है, लेकिन UGC की जो रिवाइज गाइडलाइंस आई उसके वजह से बड़ा हड़कंप मच गया पूरे भारत देश के सभी राज्यों के अंदर। उनके अनुसार जो है एग्जाम्स लेना ही पड़ेगा सितंबर के अंदर final year final year semester students का। इसके ऊपर क्या हुआ है कि हमारे जो महाराष्ट्र के अंदर Yuva Sena के आदित्य ठाकरे जी हैं, उन्होंने Supreme Court के अंदर एक Writ Petition Filed किया है। आओ मैं आपको दिखाता हूं, उन्होंने ट्वीट किया है, Today Yuva Sena has filed a writ petition in the Supreme Court with a humble prayer to save lives of lakhs of students, teachers, non-teaching staff and their family by asking the UGC to not to be stubborn about enforcing examination when India has crossed the 10 lakh cases mark. यानी कि जब भारत ने 10 लाख कोविड पेशेंट का जो मार्क है उसको पास कर लिया है, ऐसे टाइम पर स्टूडेंट के ऊपर परीक्षा को लादना, इतना ही नहीं टीचर्स, नॉन टीचिंग स्टाफ और उनकी फैमिली के ऊपर ये जो परीक्षा है उनकी वजह से जो प्रॉब्लम्स आ सकती है उसको ज़बरदस्ती करना या कंपलसरी करना ये गलत है। उसके खिलाफ Supreme Court में Writ Petition Filed किया है आदित्य ठाकरे जी और Yuva Sena ने मिलकर। उन्होंने और क्या कहा है अपने ट्विटर पर, We believe that academic excellence can't be judged by one examination and for academic excellence we must calculate the aggregate marks of the past semester. यानी कि सिर्फ एक परीक्षा के आधार पर जो स्टूडेंट है उसका एकेडमिक एक्सीलेंस जज नहीं किया जा सकता। उनके पिछले जितने सेमेस्टर हुए उनके सभी मार्क्स को अगर एवरेज किया जाए तो उससे भी हम जज कर सकते हैं। If students still feel the need to appear for an examination, they voluntarily may do so post COVID. अगर स्टूडेंट को लगता है कि उसे एग्जाम देना है तो कोविड का ये जो माहौल है ये खत्म होने के बाद वो एग्जाम दे सकते हैं। ऐसा जो है Writ Petition Supreme Court में फाइल किया Yuva Sena ने, आदित्य ठाकरे जी ने इसको पोस्ट भी किया, आज सारे न्यूज़ चैनल से भी इसको कवर किया है। तो हो सकता है आगे चल के जो राहत भरी खबर आ जाए, UGC को अपना डिसीजन पीछे लेना पड़े। जो भी डिसीजन आएगा एग्जाम्स को लेके मैं चैनल पर आपको अपडेट करते रहूंगा। स्टूडेंट्स इस चैनल पर बने रहो, मैं इस चैनल पर ऐसे ही जो है latest updates लेकर आते रहता हूँ। आगे जो है जो भी अपडेट निकल कर आएगा मैं चैनल पर आपको जरूर दूंगा।